Prabhu Yishu मसीह के नाम में आपको अनुग्रह और शांति मिले। रॉबर्ट जी इंगरसॉल नाम के एक व्यक्ति थे और ये 1833 ईस्वी में पैदा हुए अगस्त 11 को न्यूयॉर्क में और 1899 जुलाई 21 को इनका देहांत हुआ, ये भी न्यूयॉर्क में। और यानी काफ़ी आज से कई साल पहले की बात है, कुछ सैकड़ों साल पहले की बात है। ये एक अमेरिकन पॉलिटिशियन भी थे और एक ओरेटर थे, यानी बहुत स्पीचेस देते थे, लेक्चर्स देते थे। और इनका एक शीर्षक पड़ा था, इनको द ग्रेट एग्नोस्टिक कहते थे। The great agnostic. Agnostic कौन होते हैं ये मैं आपको अभी बताऊंगा। और इनके लेक्चर्स में ये Bible की बहुत आलोचना करते थे और एक तौर से मजाक भी बनाते थे। और ये वो वो समय था पश्चिमी देशों में, ये 1800 के आ, बाद वाले जो वर्ष थे, ये golden age of free thought, यानी अपनी सोच का सुनहरा समय, ये पीरियड था। यानी जो चाहो सोच सकते हो, कोई आपकी सोच पर बंधन नहीं लगा सकता, बाउंडेशन नहीं लगा सकता। जो सोचते हो सोचो, जो ठीक लगता है वो करो, है ना। तो लेकिन Bible एक बात बताती है, मनुष्य जो अपनी आंखों में ठीक समझता है, अंत में उसका नतीजा बुरा ही होता है, है ना? हो सकता है कुछ लोग इस बात को ना माने, लेकिन वो इस बात को अनुभव करेंगे। तो एग्नोस्टिक कौन होते हैं? एग्नोस्टिक वो होते हैं जो एग्नोस्टिसिज्म को फॉलो करते हैं। अब वो क्या है? हिंदी में इसका वर्ड है, शायद आप में से कई लोगों ने सुना भी ना हो, अज्ञेयवाद। और अज्ञेयवाद का अर्थ यह है, ये नास्तिकपने से थोड़ा सा फर्क है। नास्तिक तो यही कहता है कि कोई ईश्वर है ही नहीं, कोई सृष्टिकर्ता है ही नहीं, ये सब कुछ ऐसे ही चल रहा है, धमाके से हुआ, बंदरों से आए, वगैरह वगैरह, जो भी अपनी थियरीज देते हैं, वो नास्तिकपना है, है ना। उसके लिए परमेश्वर ने कहा है भजन चौदह में, मूर्ख ने अपने हृदय में कहा है कि कोई परमेश्वर नहीं है। ये नास्तिक होते हैं। लेकिन एग्नोस्टिक वो होते हैं जो परमेश्वर की एग्जिस्टेंस को मानते हैं, वो कहते हैं कि ईश्वर है, लेकिन उसको समझ नहीं सकते, उसको जान नहीं सकते। ये एग्नोस्टिक होते हैं।
और Robert Ingersoll ये बहुत बड़े एग्नोस्टिक थे, है ना? और उनका ये कहना था कि अगर वो परमेश्वर जिसने अपने पुत्र को डुबा दिया, वो मुझे क्यों कहे मैं अपने बच्चों को कैसे बड़ा करूँ, है ना? उनका एक स्टेटमेंट था, वो परमेश्वर जिसने अपने पुत्र को ही डुबा दिया, वो मुझे अपने बच्चों को कैसे बड़ा करना है, क्या ज्ञान देना है, वो वो मुझे क्यों सिखाए। अब उन्होंने ये बात क्यों कही? ये बात उन्होंने इसलिए कही क्योंकि उनका कहना था कि परमेश्वर ने जब अपने पुत्र Yishu मसीह को जगत में भेजा तो क्रूस पर उसकी मृत्यु हो गई। क्रूस पर उसको इतना जलील किया गया, उसका मजाक बनाया गया, और वो क्रूस पर से Prabhu Yishu मसीह पुकारता है, हे मेरे परमेश्वर, हे मेरे परमेश्वर, तूने मुझे क्यों त्याग दिया? तो उसका कहना था, जिस परमेश्वर पिता ने अपने पुत्र को ही त्याग दिया, वो मुझे क्यों सिखाए मैं अपने बच्चों को या उनका कैसे पालन पोषण करूं, है ना? लेकिन Robert Ingersoll इस बात के पीछे हेतु नहीं समझता। परमेश्वर ने अपने पुत्र को क्यों भेजा? मुझे और आपको बचाने के लिए, है ना? हमारे लिए कोई बचने का रास्ता नहीं था। हमारे पापों की सजा, हमारे पापों के लिए प्रायश्चित कौन करे, इसका कोई हल नहीं था। इसलिए परमेश्वर का पुत्र स्वयं इस धरती पर आया और हमारी सजा को अपने ऊपर लिया और तीसरे दिन जी उठा, है ना? पिता ने अपने पुत्र को त्यागा नहीं, है ना? अगर जैसे मेरा बेटा है तो उसका तत्व मनुष्य है, वो मेरा बेटा है, लेकिन उसका तत्व मनुष्य है, है ना? आने वाले समय में, आने वाले समय में वो मुझसे भी बेहतर मनुष्य बनेगा। ये सिर्फ समझाने के लिए बता रहा हूं। तो वैसे ही परमेश्वर का पुत्र, उसका तत्व परमेश्वर ही है। वो आराधना के, उपासना के योग्य है Prabhu Yishu मसीह। Bible कहती है, एग्नोस्टिक कहते हैं ईश्वर को जान नहीं सकते। Bible कहती है ईश्वर को निश्चित रूप से जान सकते हैं, लेकिन Prabhu Yishu मसीह के द्वारा। उसने अपने आप को Yishu मसीह के व्यक्तित्व में प्रकट किया। Prabhu Yishu ने कहा, मैं ही मार्ग, सत्य और जीवन हूँ।
कोई बिना मेरे द्वारा पिता के पास नहीं पहुँच सकता। और एक जगह और लिखा, और इसमें संदेह नहीं है कि भक्ति का भेद, भक्ति का भेद बड़ा गंभीर है, अर्थात ईश्वर शरीर में प्रकट हुआ। भक्ति का भेद यानी परमेश्वर को जानना बहुत गंभीर बात है, रहस्यमंद है, मिस्ट्री है। लेकिन वो Yishu मसीह में प्रकट हुआ अपने आप को हमारे साथ एक संबंध एस्टैब्लिश करने के लिए, और जो उस पर विश्वास करता है वो परमेश्वर की संतान बन जाता है। यूहन्ना में लिखा है, परमेश्वर को किसी ने कभी नहीं देखा, इकलौता पुत्र जो पिता के सीने में है उसी ने उसे प्रकट किया। Prabhu Yishu जब इस धरती पर आया तो उसने प्रकट किया परमेश्वर कैसा है, उसका हृदय कैसा है, उसका स्वभाव कैसा है। वो प्रेम है, इसलिए मनुष्य की चिंता करता है, मनुष्य का सृष्टि करता है। ऐसा है परमेश्वर पिता। अब एक घटना है कि जो इंगरसोल था वो एक बार एक ट्रेन में यात्रा कर रहा था और उनके साथ ही एक, अ, डॉक्टर न्यूवेल बैठे हुए थे, जिन्होंने थियोलॉजी में, Bible में पीएचडी कर रखी थी। तो उन्होंने Robert Ingersoll को पहचान लिया कि ये बहुत बड़े आलोचक हैं, बहुत बड़े, अ, लेक्चर देने वाले भी हैं, बहुत मशहूर व्यक्ति हैं। तो जब आमने सामने बैठे थे तो डॉक्टर न्यूवेल ने बात शुरू की कि मिस्टर इंगरसोल, आप बहुत टैलेंटेड व्यक्ति हैं, वरदान पाए हुए व्यक्ति हैं, लेकिन आप अपने वरदान का उपयोग परमेश्वर के विरुद्ध युद्ध करने में क्यों उपयोग करते हो? आप अपने इन वरदानों को परमेश्वर के विरुद्ध युद्ध करने में क्यों उपयोग करते हो? तो इंगरसोल जैसा भी था, सच बोलता था। उसने कहा, मतलब अपने दिमाग से सच बोलता था, उसने कहा मैं पैसे के लिए करता हूं, मुझे इन लेक्चर्स के लिए बहुत पैसे मिलते हैं। तो डॉक्टर न्यूवेल ने कहा तू ये पैसे लेके कहाँ जाएगा, पैसे मरने के बाद तो तुझे काम नहीं आएँगे। तो इंगरसोल ने कहा हाँ ये बात तो सच है, लेकिन यहां पर तो मेरा खर्चा चल ही रहा है। तो डॉक्टर न्यूवेल ने कहा इंगरसोल, ऐसे पैसों पर श्राप है, तो इंगरसोल ने कहा, हाँ, श्राप हो सकता है, लेकिन मेरे सारे बिल मैं इन्हीं से भरता हूँ। फिर डॉक्टर न्यूल ने पूछा, अच्छा इंगरसोल, ये बताओ कि तुम मरने के बाद कहाँ जाओगे? तो उसने कहा, मैं आशा करता हूँ मैं नरक जाऊँगा। तो उससे पूछा, यानी तू मानता है कि नरक है? तो इंगरसोल ने कहा, भाई तुम ही लोग कहते हो कि नरक है। तो डॉक्टर न्यूएल ने कहा, मैं नहीं कहता, परमेश्वर का वचन Bible कहती है कि नरक है। इंगरसोल ने कहा, मैं जानता हूँ Bible ये बात कहती है। तो फिर डॉक्टर न्यूएल ने पूछा, क्या तुम स्वर्ग नहीं जाना चाहोगे? क्योंकि Bible स्वर्ग के बारे में बताती है। तो उन्होंने कहा, नहीं, मैं स्वर्ग में खुश नहीं हूंगा, मैं नरक जा रहा हूँ। तो डॉक्टर न्यूएल ने कहा, देखो इंगरसोल, चाहे तुमने कितने पाप क्यों न किए हो, अभी भी तुम बच सकते हो। पश्चाताप करो, प्रार्थना करो और विश्वास करो। और इंगरसोल ने बड़ा अजीब जवाब दिया। उसने कहा, मैं बचना नहीं चाहता, मैं मुक्ति या उद्धार नहीं चाहता, मैं अपनी इच्छा से अपना जीवन बिताना चाहता हूँ और अपनी मौत मरना चाहता हूँ, और जो भी नतीजा हो मैं भुगतने के लिए तैयार हूँ। देखिए, नरक एक हकीकत है। Bible कहती है नरक एक आग की झील है। अगर परमेश्वर एक आग का गोला बना सकता है जिसको सूरज कहते हैं हम, तो क्या वो एक झील नहीं बना सकता? Prabhu Yishu ने नरक के बारे में बहुत सख्त चेतावनी दी। यदि तेरा हाथ तुझे ठोकर खिलाए तो उसे काट डाल, टूंडा होकर जीवन में प्रवेश करना तेरे लिए इससे भला है कि दो हाथ रहते हुए नरक के बीच उस आग में डाला जाए जो कभी बुझने की नहीं, जहाँ उनका कीड़ा नहीं मरता और आग नहीं बुझती। और यदि तेरा पांव तुझे ठोकर खिलाए तो उसे काट डाल, लंगड़ा होकर जीवन में प्रवेश करना तेरे लिए इससे भला है कि दो पाँव रहते हुए नरक में डाला जाए। और यदि तेरी आँख तुझे ठोकर खिलाए तो उसे निकाल डाल, काना होकर परमेश्वर के राज्य में प्रवेश करना तेरे लिए इससे भला है कि दो आँख रहते हुए तू नरक में डाला जाए, जहाँ उनका कीड़ा मरता नहीं और आग बुझती नहीं। Prabhu Yishu मसीह ने मेरे और आपके नरक की सजा अपने ऊपर ले ली, ताकि मैं और आप बच जाए जब हम पश्चाताप करके उस पर, Yishu के नाम पर विश्वास करते हैं।
उसके क्रूस के बलिदान पर विश्वास करते हैं। जिस Yishu ने मुझसे प्रेम किया और मेरे खातिर अपने आप को दे दिया, आपके खातिर अपने आप को दे दिया, जो मृतकों में से तीसरे दिन जी उठा, जो युगानुयुग जीवित है, वो आपको बचाने के योग्य है। इंगरसोल को भी बचा लेता अगर वो एक कदम आगे उठाता, विश्वास करता, पश्चाताप करता। लेकिन उसने कहा कि मैं अपना जीवन खुद चुनूँगा और अपनी मौत खुद सहूँगा, जो नतीजे हैं मैं खुद भुगतूंगा। बहुत ढीठ विचार था ना। मुझे नहीं पता जीवन के आखिर में वो किस दशा में या किस विचारधारा में देहांत हुआ, कभी पता चलेगा तो बताएँगे। लेकिन आप ऐसा ना करें, है ना। Prabhu Yishu पे विश्वास करें, सच्चे और टूटे हुए हृदय के साथ उसके पास आए। परमेश्वर आपको आशीष दे।